देखिए Work पावर एनर्जी में WORK क्या होता है? आपने नहीं, जनरल बात भाषा में आप बहुत बातें करते हैं, ये काम किया, ये काम कर लो, ये काम कैसे किया, ये काम WORK, WORK करना है, ठीक है। लेकिन WORK होता क्या है? यानी WORK का मतलब होता है कि वो चीज़ जो की जाती है, which we have to do, हमें जो करना है उसे हम WORK कहते हैं। तो ये डेफिनेशन लिखेंगे आप, work which we have to do that is called work, ठीक है। तो WORK का मतलब देखा है गया कि जैसे आप किसी बॉडी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं तो आप कहते हैं कि हमने WORK किया। मतलब WORK करने के लिए पहली बात तो समझ में आ गई कि हमें कुछ बॉडी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है, यानी डिस्प्लेस करना है। अगर नहीं ले गए तो WORK नहीं किया। आपको अगर एक, अ, बहुत बड़ा सा दो क्विंटल का बोरा दे दिया गया भर करके, वो मम्मी ने कहा धक्का मार के इसको वहाँ खिसका दो, और आप दिन भर धक्का मारते रहे, धक्का मारते रहे, तो ताकत तो लगाया ना आपने, फोर्स तो लगाया। और बाद में आप थोड़ी देर बाद मम्मी आई और देखा तो क्या कहा उन्होंने, आपने बड़ा अच्छा WORK किया। क्या बोलती हैं, ये क्या कर रहे हो, कहा रहा है कुछ काम करके रखे हो, यानी आपने काम नहीं किया। तो काम के लिए ज़रूरी क्या है, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, ठीक है। तो हम ये समझ गए कि WORK के लिए डिस्प्लेसमेंट की ज़रूरत पड़ती है। दूसरी चीज़, हमको उस पर फोर्स लगाना पड़ेगा। कैसे कहा है बोरे जाओ, अपने आप चला जाएगा, नहीं जाएगा ना। अब पहले चला जाता होगा, आँखों से लोग WORK कर देते थे, ऐसे देखते थे और खिसक जाता था, ठीक है। नहीं उसमें पिक्चरों में देखा होगा ना कि दैत्य लोग ऐसे ऐसे करते हैं, सब ऐसा हो जाता है। तो यानी कि WORK के लिए फोर्स लगाना पड़ेगा। तो हम समझ गए कि WORK करने के लिए दो क्वांटिटी की ज़रूरत पड़ती है, एक फोर्स और एक डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। दूसरी बात, हम एक बॉडी लिए दस किलो की और हम दस मीटर लेके गए, आप उसी बॉडी दस किलो की बॉडी को बीस मीटर लेके गए, किसने ज़्यादा WORK किया? जो दस मीटर लेके गया, दो बीस मीटर लेके गया, यानी हम समझ गए ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट तो ज़्यादा WORK, ठीक है। अच्छा, हमने क्या किया, एक दस किलो की बॉडी ले गए दस मीटर और एक दस किलो बीस किलो की बॉडी ले गए दस मीटर, दोनों बॉडी हम सेम दूरी पे ले गए, लेकिन एक बीस किलो थी, किसमें ज़्यादा WORK करना पड़ा? बीस किलो तो किलो मतलब किलो वेट, किलो मतलब उसके वेट के बारे में बात कर रहे हैं। तो यानी कि फोर्स ज़्यादा तो WORK ज़्यादा और, अ, डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा तो WORK ज़्यादा। तो हमने WORK को रिलेट कर दिया किससे, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट से। ज़रूरी ये था कि जिधर फोर्स लगे डिस्प्लेसमेंट उधर ही होना चाहिए, उसी लाइन में होना चाहिए, उसी लाइन में होना चाहिए, उधर ही नहीं होना चाहिए। जैसे मान लिया ये एक बॉडी है, अभी तो WORK की बैकग्राउंड समझाई जा रही है, आपने इधर फोर्स लगाया बॉडी पे और बॉडी डिस्प्लेस होकर के इधर चली गई, ठीक है। अब ये ना कहना ये छोटी कैसे हो गई, मोटी कैसे हो गई, तो यानी कि जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है इधर की तरफ वो फोर्स की डायरेक्शन में हो रहा है, नहीं हो रहा है, यानी फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन और डिस्प्लेसमेंट की लाइन ऑफ एक्शन एक ही है कि नहीं है।
दूसरा, ये गाड़ी है आपकी और ये गाड़ी इधर की ओर जा रही है, आपने ब्रेक लगाया और बॉडी यहाँ पर जाकर के रुक गई, ये डिस्प्लेसमेंट हुआ। फोर्स किधर लग रहा है, फोर्स किधर लग रहा है, <clears throat> ब्रेक लगाया तो फोर्स अपोजिट लगा होगा ना, तो अभी क्या WORK नहीं हुआ? क्या हुआ? क्यों? क्योंकि फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन और डिस्प्लेसमेंट की लाइन ऑफ एक्शन सेम है। तो WORK का मतलब समझ में आ गया कि WORK में जो फोर्स होता है और जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसकी लाइन ऑफ एक्शन सेम होती है। तो ये तो WORK का बैकग्राउंड है कि WORK किस फिजिकल क्वांटिटी का नाम है और कब WORK होता है। अब मैथमेटिकली उसको कैसे कहा जाएगा, तो लिखिए definition, the product of the force and the displacement, the product of the force applied on a body and the displacement in the direction of force, in the direction of force is called work, is called work, given by force and displacement, product of the force and displacement in the direction of force, given by work is equal to force into displacement. किधर? In the displacement in the direction of force, in the direction of force. Work को हमने W से रिप्रेजेंट किया, फोर्स S से किया और इसको S, F into S, तो ये WORK आपका निकल आया। ठीक है, अब हमने एक चीज़ देखी, <clears throat> हम जब डॉट प्रोडक्ट पढ़ा रहे थे तो हमने कहा था जब दो वेक्टर क्वांटिटी सेम डायरेक्शन में होती हैं तो उनके मल्टीप्लाई को हम डॉट प्रोडक्ट से करते हैं और वो स्केलर क्वांटिटी होती है। ठीक है, दूसरी बात हमने क्या किया, हमने एक बॉडी ली पाँच किलो की, दस किलो की, जो भी ली, एक बॉडी ली, हमने उस पर दस न्यूटन फोर्स लगाया। इधर देखिए, इधर डिस्प्लेसमेंट किया बीस मीटर, हमने WORK किया। आपने इधर डिस्प्लेसमेंट किया बीस मीटर, आपने WORK किया। एक ने इधर डिस्प्लेसमेंट किया बीस मीटर, WORK किया। तीनों WORK सेम थे, अलग अलग थे? अलग अलग थे, तो अलग अलग है, सेम थे ना। यानी कि डायरेक्शन बदलने से WORK की वैल्यू चेंज नहीं हुई, तो हम समझ गए WORK कैसी क्वांटिटी है, it is a scalar quantity. यानी इट इज, पहली बात हो गई, it is a scalar quantity, it is a scalar quantity, scalar quantity. देखिए जो स्केलर वेक्टर को हमने मॉडिफाई किया है या, या पहचाना है, वो अपने नॉलेज से पहचाना है कि कहाँ पर वेक्टर बिना डायरेक्शन के बात नहीं बन रही है और कहाँ पर बिना डायरेक्शन से भी बात बन जाती है। अच्छा, जब बात इसकी यूनिट की की तो इसकी यूनिट क्या होती है, तो फोर्स की न्यूटन और एस की मीटर, तो इसकी यूनिट एक तो न्यूटन मीटर होती है या एक और नाम दिया गया जूल।
ठीक है, अब बात डायमेंशन की करेंगे इसकी। तो डायमेंशन इसकी निकालो क्या होती है, निकाल के बताओ भाई। मान लिया हमको डायमेंशन निकालनी और हमको नहीं मालूम, नहीं न्यूटन की डायमेंशन थोड़ी निकाल पाओगे, न्यूटन से डायमेंशन थोड़ी निकलेगी। आपको तो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई और किलोग्राम चाहिए ना। तो देखिए अगर हम निकालना चाहें तो एफ को क्या लिखेंगे, एम ए इंटू एस। अब ए की नहीं मालूम तो ए का फॉर्मूला क्या होता है, rate of change of velocity into S. Velocity का तो मालूम है, नहीं मालूम तो वेलोसिटी मीटर पर सेकेंड होता है। तो देखिए एम का एम हो गया, वेलोसिटी का मीटर एल टी इन्वर्सन हो गया, और अपान क्या है टी, तो अपान टी हो गया, और इंटू एस का एल हो गया। तो एम एल इंटू एल दो बार है तो L square T inverse two, dimension क्या हो जाएगी M L square T inverse two. ठीक है, मतलब देखिए जो चीज़ पढ़ाई जा चुकी है उसको ज़रा मेमोरी में रखिए, नोट करिए इसको। एक नोट देखिए, आपने बचपन में जो है वो रि-, रिमोट वाली कार खरीदी होगी ना, मार्केट का रिमोट वाली कार खरीदेंगे, अच्छा लेके आ गए तो उसमें सेल फ्री मिलते हैं, तो कब तक चलाते रहते हो? जब तक सेल ख़त्म ना हो जाए, चाहे रात हो जाए पूरी, लेकिन कुल मिलाकर रात तक सेल ख़त्म ही हो जाते हैं, क्योंकि नींद नहीं आती ना उसमें रिमोट वाली कार की वजह से। ठीक है, अच्छा सेल ख़त्म होने के बाद कितने लोगों के यहाँ नए सेल आते हैं? लगभग किसी के यहाँ नहीं, लगभग लगभग नहीं आते हैं। तो क्या कार फेंक दी जाती है? नहीं। फिर मम्मी क्या करती हैं, उसकी कार की अग्रभाग में एक छेद करती हैं, उसमें एक धागा बांधती हैं और तुमको पकड़ा देती हैं, लाओ बेटा चलाओ, हम्म, ऐसे चलाते हैं आप, यही करते हैं ना। तो धागा जब ऐसे पकड़ के खींचते हैं कार को, तो कार तो फर्श पे चलती है और धागा आप खड़े खड़े खींचते हैं, तो क्या जिधर आप धागे में फोर्स लगा रहे हो तो क्या उधर कार जा रही है? उधर जा रही है। ऐसे कार को उठा लेते हो ऐसे हवा में, आप तो खड़े खड़े ऐसे धागा खींच रहे हो, अरे उधर कार नहीं आ रही ना, तो जिधर जा रहे उधर धागा चल रहा है, उधर फोर्स लगा रहे हो, यानी कि अब तो अपने आप कार जा रही है, यानी फोर्स तो लग रहा है। तो यानी कि ये कहा गया कि if force is making angle theta, force is making angle theta with S, S बोले तो डिस्प्लेसमेंट। कैसे? वही आपकी धागे वाली कार, देखिए ये आपकी कार थी, ऐसे उसकी डिजाइन बना दी ऐसे ही, और इस कार को आप चला रहे थे रात में, तो सेल से चला रहे थे, सेल ख़त्म हो गए हैं, तो मम्मी ने धागा बाँध दिया और कार ऐसे आप खींच रहे हो, धागे को फोर्स लगा रहे हो, ठीक है, और ये कार ऐसे यहाँ से यहाँ डिस्प्लेस होके आ रही है, यहाँ पर कार डिस्प्लेस होके आ रही है, ठीक है, एस डिस्प्लेसमेंट हुआ।
जिधर आपने फोर्स लगाया उधर कार गई नहीं, और जिधर कार गई उधर फोर्स लगाया नहीं, तो कार गई कैसे? तो इसका मतलब फोर्स का इधर की ओर एक कंपोनेंट है, वो क्या है? F cos theta. तो WORK आपने क्या किया है? Then work done, then work done कितना होगा? W is equal to F cos theta into S. इसको हम वेक्टर की भाषा में क्या लिखते हैं? एफ डॉट एस। ठीक है, तो ये हो गया इफ। अच्छा एक चीज और, क्या आपने ये फोर्स कार पे लगाया? सही बताना, ये फोर्स आपने कार पे लगाया, आपने किस पे लगाया? आपने रस्सी पे लगाया। रस्सी पे लगाया तो रस्सी पे एक क्रिएट हुआ टेंशन, नहीं समझे, एक क्रिएट हुआ टेंशन, और रस्सी ने एक टेंशन ऐसे क्रिएट किया, इस टेंशन ने कार को खींचा। जरा सुनिए ध्यान से। तो इसीलिए कभी-कभी कहा जाता है कि the work done by the agent of force, ऐसा लिखा जाता है कहीं कहीं पर। तो एजेंट ऑफ फोर्स का मतलब डायरेक्ट फोर्स की हम बात नहीं कर रहे हैं, जिस वजह से वो फोर्स क्रिएट हुआ, जिस वजह से कार चली, उसको क्या कहा जाता है? एजेंट ऑफ फोर्स। ठीक है, जैसे बॉडी कोई नीचे आई ग्रेविटेशन से, तो ग्रेविटेशन किसने क्रिएट किया? अर्थ। तो आप लिखेंगे body pulled by the earth, इसका मतलब अर्थ पुल्ड बाय मतलब अर्थ ने ग्रेविटी उत्पन्न की ना, तो अर्थ उस फोर्स का एजेंट है। तो कभी-कभी एक word agent of force word use होके आता है, तो उसमें कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है, एफ डॉट एस। अच्छा, अब जरा यानी कुल मिला के सब दारोमदार किस पर टिक गया? थीटा पे। If theta will change then W will change. अब नोट नंबर टू देखिए, अगर यहाँ थीटा 90 डिग्री है तो एक्चुअली में देखिए आप कंपोनेंट पढ़ते थे ना, अगर थीटा 90 कर लोगे ऐसे ऐसे फोर्स लगाते तो ये 90 होता ना, तो इधर की तरफ कंपोनेंट एफ कॉस 90 आता, तो एफ कॉस 90 की वैल्यू क्या होती? जीरो, यानी इधर कोई फोर्स नहीं लग रहा है और बॉडी तो इधर डिस्प्लेस हो रही है, तो WORK कितना हो जाएगा? जीरो। यानी अगर थीटा 90 डिग्री है देन WORK कितना होगा? Zero, then W is equal to zero होगा। कैसे? जैसे एक कुली है, एक कुली जो है ये सामान लेकर के ऐसे चल रहा है, मान लिया ऐसे सामान लेके ऐसे आगे की तरफ जा रहा है, तो ये जो बक्सा उसने लाद रखा है अपनी सर पे, उसका वेट किधर काम कर रहा है? नीचे की तरफ कार-, काम कर रहा है, वो जा इधर की तरफ रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट और वेट के बीच में कितना एंगल है? 90। तो work done by the coolie is zero, work done zero उसके द्वारा है, ठीक है। तो ये किताब आप हमेशा साथ, साथ रखो, कहीं पर जाओ बाहर, कुली से काम कराया पैसा दिया नहीं, तो उसने कहा, कहा पैसा, फट से किताब निकाली, ये देखो work done by the coolie in bringing the सामान इज जीरो, पकड़, ये बताना उसको, ठीक है। कोई दस लोग इकट्ठा हो जाए, दिखा देना भाई साहब देखो हम पढ़े हैं, तो भैया ऐसा है उसने मस्कुलर WORK किया है, उसको पैसा नहीं दोगे तो work done by coolie on you, यू कैन से <laughs> क्या होगा, वो सब घेर के जो है तड़बड़ा देंगे, ठीक है। तो थीटा 90 हो जाएगा, डब्ल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगली बात, अगर थीटा 90 से बड़ा हो जाए, if theta is greater than 90, तो कॉस थीटा की जो वैल्यू होगी, अगर थीटा ऑब्ट्यूज हो जाएगा तो निगेटिव आ जाएगी ना, तो work is will be negative, work will be negative. तो नेगेटिव WORK क्या होता है? देखिए, हमने WORK किया, वर्क डन बाय मी। अगर कभी-कभी क्या होता है, एक बोरा हमको कहा गया है कि एक स्लोप ऐसे बनी है जीने में, और कहा गया एक क्विंटल का बोरा चढ़ा के ऊपर ले जाओ, धोना है आज गेहूँ। हम धक्का मारे धक्का मारे, हम तो ऊपर धक्का मार रहे हैं ना, और देखा बोरा ऊपर आया नहीं, ऊपर से मम्मी ने झाँक के देखा, देखा नीचे हम पड़े, बोरा हमारे ऊपर पड़ा हुआ है। तो यानी कि फोर्स तो आप ही ने लगाया ना, लेकिन उल्टा हो गया, बोरा ऊपर गिर गया, तो वर्क डन बाय द बोरा हो गया ना, तो आपको WORK ऑब्टेन हो गया, ठीक है। तो अगर WORK निगेटिव है तो यानी कि work done on the system हो जाता है, ऑन द सिस्टम WORK होता है। जैसे हम ग्रेविटी में आते हैं तो ग्रेविटी में हम नीचे आते हैं तो हमें WORK नहीं करना पड़ता, अपने आप हमको WORK ऑब्टेन होता है, धरती माता हमको बुला लेती है, आ जा बेटा, ठीक है। तो अगर WORK निगेटिव है तो work done by the on the system होगा, ये बहुत यूज होगा, by the system and on the system. जैसे आपने सिलेंडर एक लिया और सिलेंडर में गैस भरी हुई है, एक पिस्टन लगा हुआ है, अगर उस गैस धक्का मार के पिस्टन को उठा दे तो WORK कौन कर रहा है? गैस कर रही ना, गैस को एक सिस्टम मान लें, तो work done by the system हो गया। और हम पिस्टन पे बैठ गए तो पिस्टन दब गया, तो गैस का वॉल्यूम कम हो गया, तो WORK कित-, किसने किया? तो work done on the system हो गया। अगर मैं सिस्टम गैस को मानता हूँ तो वर्क डन हमने किया जरूर है, लेकिन गैस की भाषा में अगर हम बात करें तो work done on the system हो गया। जैसे हमने बोरे को जब ऊपर धक्का मारा था तो वर्क डन बाय द बोरा तो ठीक है, लेकिन अगर अपनी हम बात करें तो वर्क डन ऑन मी हो जाएगा, बाय मी नहीं हो जाएगा, ऑन मी हो जाएगा। बोरे ने WORK किया ठीक है, अगर हम बोरे को धक्का मारे तो वर्क डन ऑन द बोरा, वर्क डन बाय द बोरा, work done by me, work done on me. तो अगर हम फोर्स लगाएँ और उल्टा डिस्प्लेसमेंट हो जाए, बॉडी उल्टा हमारे ऊपर गिर जाए, तो वर्क डन ऑन मी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा। तो ये तो WORK का एक, एक जरा सा बायोग्राफी है, और क्या कहेंगे, जीवन परिचय, बायोग्राफी कहते हैं ना। तो ये ऑटोबायोग्राफी है नहीं कि WORK ने तो लिखा नहीं है। तो मेन याद करना है कि WORK क्या होता है और थीटा की वैल्यू पर WORK कैसे डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखिए, जो हमने इसकी यूनिट की बात की, अभी यूनिट की बात कर रहे थे, तो यूनिट एक तो एसआई यूनिट हो जाएगी, एसआई यूनिट, एसआई यूनिट क्या होगी? न्यूटन मीटर या जूल, ये हम जानते हैं। अगर हम ले लें सीजीएस यूनिट, सीजीएस बोले तो सीजीएस का मतलब क्या होता है? सीजीएस क्या होता है? अरे नहीं, हम डायमेंशन में था नहीं। सीजीएस क्या होता है? ये एसआई को एमकेएस कहते हैं, जिसमें लंबाई मीटर में होता है और के माने किलोग्राम, एस माने सेकंड, इसमें सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड। तो सीजीएस यूनिट में जो यूनिट इसका होता है वो न्यूटन का क्या हो जाएगा? डाइन, मीटर का सेंटीमीटर, या दूसरा इसका हो जाएगा अर्ग। ठीक है, तो ये डाइन सेंटीमीटर अर्ग, ठीक हो गया। एक और यूनिट होती है, एक फोर्स की यूनिट बताई गई आपको। फोर्स की एक और यूनिट क्या बताई गई? किलोग्राम फोर्स, किलोग्राम फोर्स बताया गया ना। तो एक होता है, इसको कहते हैं ग्रेविटेशनल यूनिट, ग्रेविटेशनल यूनिट। तो फोर्स की क्या होती है? केजी फोर्स मीटर, तो ये ग्रेविटेशनल यूनिट होती है। अच्छा, एक चीज और, अर्ग जो कि सीएस यूनिट है और जूल जो एमकेएस यूनिट है, इसमें एक रिलेशन होता है। क्या होता है? One joule is equal to ten power seven erg. वो आपने वहाँ पढ़ा था one newton is equal to ten power five dyne, यही था ना। अब देखो वन न्यूटन हो गया टेन पावर फाइव डाइन और वन मीटर हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर, तो ten power five dyne, ten power five into hundred, ten power seven हो गया। और अगर हम यही बात अर्ग के लिए बात करें तो नाइन पॉइंट एट जूल हो जाएगा। मतलब केवल के केजी फोर्स मीटर कहिए या कहीं कहीं केजी मीटर लिखा रहता है, केजी मीटर, ठीक है। तो वन केजी मीटर, केजी फोर्स मीटर कहो चाहे केजी मीटर कहो, ये नाइन पॉइंट एट जूल होता है। क्यों भाई? देखिए, आप जानते हैं कि केजी फोर्स को न्यूटन में बदलने के लिए क्या करते हैं हम, जी से मल्टीप्लाई करते हैं, जहाँ वहाँ पर जो जी की वैल्यू होती है नाइन पॉइंट एट, तो ये भी एक रिलेशन होता है। तो ये आपका वर्क की यूनिट होती है। नेचर ऑफ वर्क में क्या होगा? पहला कि work is positive, work is positive. Work positive होता है कब? देखिए फार्मूले के हिसाब से क्या होता है, F S cos theta. Formula जो वर्क का बताया गया वो क्या बताया गया, एफ एस कॉस थीटा, यानी सब कुछ किस पर डिपेंड कर रहा है, थीटा पर। तो थीटा अगर एक्यूट है तो वर्क कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। जैसे हम बात करें, पहला एग्जाम्पल इसका ले लें, मान लिया फ्रीली फॉलिंग बॉडी है, फ्रीली फॉलिंग बॉडी है, तो इसका मतलब क्या होता है कि बॉडी भाई फ्रीली गिर रही है, किसकी वजह से गिर रही है, ग्रेविटी की वजह से। तो ग्रेविटी की वजह से फोर्स किधर काम कर रहा है, नीचे की तरफ, और डिस्प्लेसमेंट भी किधर हो रहा है, डाउनवर्ड। तो यानी कि थीटा यहाँ पर क्या है, जीरो डिग्री। तो अगर हमने एच हाइट से फेंका तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम जी इंटू एच। अरे एम जी एच पॉजिटिव या निगेटिव, तो ये WORK कैसा है? पॉजिटिव है। WORK कैसा है? पॉजिटिव है, ठीक है। अभी हम ग्रेविटी में निगेटिव वर्ड यूज करें तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है। जब WORK अट्रैक्शन की वजह से होता है, ठीक है, तो WORK कैसा होता है? तब WORK ऑब्टेन होता है। जहां पर अट्रैक्शन होता है वो WORK क्या होता है? ऑब्टेन होता है। और जो ऑब्टेन होता है वो WORK कैसा होता है? निगेटिव होता है। वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, या वहाँ थीटा से कोई मतलब नहीं है, होता है लेकिन वो अलग कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जैसे मान लिया आप, आपको कहीं कानपुर जाना हो, पापा कहें साइकिल से चले जाओ, चले जाओगे? नहीं जाओगे। और कोई फ़ोन कर दे <laughs> जानू वहाँ जाओ और साइकिल से आओ तो ही हम मिलेंगे, अभी भाग जाओगे साइकिल और टूटी वाली भी चले जाओगे। क्यों? वहाँ पर फोर्स कैसा लग रहा है? अट्रैक्शन लग रहा है ना। तो ऐसे, ऐसे में जो, जो WORK होता है WORK ऑब्टेन होता है, ठीक है। अभी साइकिल चलाने को पड़ जाए तो हालत खराब हो जाएगी, स्कूटी जाएंगे, ठीक है। अभी कोई पीछे बैठ जाए, अरे चलो और तेज चलाओ, और तेज चलाना शुरू कर दोगे, लगेगा अरे वाह, तो WORK कैसा हो रहा है। हाँ, तो फिलहाल उसे थीटा से मतलब नहीं, ये एग्जाम्पल आप एग्जाम में लिखोगे नहीं। तो अब दूसरा देखिए, work is negative. Work negative कब होता है? अच्छा, इसमें एक रोलर है, मान लिया एक रोलर है, आप खींच रहे हो, तो रोलर जब खींचोगे तो प्रैक्टिकली बताइए क्या थीटा 180 डिग्री करके खींचोगे? एक्यूटी तो ऐसे खींचोगे ना, तो तभी WORK कैसा होगा? Positive. Work is negative. Work negative कब होगा? जब थीटा यहां पर 90 डिग्री से बड़ा हो। कैसे? जैसे हमने किसी बॉडी को ऊपर की ओर फेंका, तो जब ऊपर की ओर फेंक रहे हैं बॉडी को एच हाइट, तो ग्रेविटी किधर लग रही है? तब तो भी नीचे लग रही है ना। तो यानी कि अगर हम किसी बॉडी को ऊपर की ओर फेंकें तो ग्रेविटेशनल फोर्स तो नीचे काम करेगा। हम देखिए दो चीजें हैं, हम जब ग्रेविटेशन के अगेंस्ट फोर्स लगा के भेजते हैं तो हमारा जो अप्लाइड फोर्स है वो किधर लग रहा है? ऊपर लग रहा है। हमारे द्वारा जो WORK किया गया वो कैसा है? अपवर्ड डायरेक्शन में। डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है? अपवर्ड। लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स किधर काम कर रहा है? तो अगर हम किसी बॉडी को थ्रो करते हैं मान लिया, तो WORK कैसा हो जाएगा? निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। यानी अगर हम कहें if a body is thrown upward, if a body is thrown upward, upward, तो gravitational force acts in downward direction. Gravitational force की वैल्यू क्या होती है? M G, acts downward, downward. तो यहाँ थीटा कितना हो जाएगा? 180 डिग्री, ठीक है, थीटा 180 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ WORK कैसा आएगा? WORK यहाँ पर निगेटिव होगा, ठीक है। फिर समझिएगा, थोड़ा टेक्निकल चीज है। हमने एम जी, देखिए हमने बॉडी को ऐसे रखा, ग्रेविटेशनल फोर्स किधर काम करेगा?
नीचे की तरफ, और हमको बॉडी ऊपर ले जानी है तो हम क्या कहेंगे, हे ग्रेविटी इसको ऊपर ले जाओ, चली जाएगी। हमको क्या करना पड़ेगा, उसी फोर्स के बराबर, उसी फोर्स के बराबर बॉडी पे ऊपर की ओर <clears throat> force लगाना पड़ेगा। तो हमारे द्वारा जो फोर्स लगाया गया वो किधर है, तो हमारे द्वारा जो WORK हो रहा है वो पॉजिटिव हो रहा है, लेकिन ग्रेविटी वाली जो फोर्स किधर काम कर रहा है, नीचे की ओर, वो नीचे की तरफ है, ठीक है। तो ये वर्क डन, अगर थीटा 90 डिग्री हो जाए तो WORK जीरो हो जाता है। तीसरा केस हम बता चुके हैं, if theta is equal to 90 degree तो WORK कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो। वही कुली वाला एग्जाम्पल, कुली जब सामान को लाद करके प्लेटफॉर्म में चल रहा होता है तो उसके द्वारा किया गया WORK जीरो होता है, लेकिन जिस समय वो ट्रेन में चढ़ा रहा होता है तब वो ऊपर चढ़ रहा होता है ना, और लोड डाउनवर्ड है, तो उसका जो डिस्प्लेसमेंट है और डाउनवर्ड फोर्स एक ही लाइन पे है कि नहीं है, तब उसके द्वारा WORK हो रहा होता है। तो अगर आपने, आपको, आपने कुली को किताब दिखाई कि WORK तो जीरो आ रहा है इसमें, और कुली पढ़ा लिखा हुआ, तो गवर्नमेंट जब नौकरी नहीं देगी तो लोग कुली का काम भी करेंगे ना, तो कहेगा भाई साहब आपको जिस मास्टर ने पढ़ाया नहीं बताया कि कुली जिसमें सामान को लाद के प्लेटफॉर्म पे जा रहा होता है WORK कितना होता है, जीरो, और जब वो जो है उसमें प्लेटफॉर्म से ऊपर ऐसे जाकर के ट्रेन में चढ़ रहा होता है तो आप क्या करेंगे, आप जैसे वो प्लेटफॉर्म के नज़दीक आए तो भैया सामान हमको इधर ही ला दो, ठीक है, तो WORK कितना हो गया, नहीं, वो कहेगा हमने सामान ऐसे उठाई, WORK किया तब आपको दी, लाओ पैसा, तो वो भी चालाक होगा ना, तो कुल मिलाकर के आपको पैसा तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। देखिए work done by a variable force, लफड़ा क्या है, मतलब क्या पहले समझिएगा। Variable forces होता क्या है, आपने एक स्प्रिंग ली, बड़ी थोड़ा थोड़ा थी, ठीक है, उसको आपने हल्का सा खींचा, स्प्रिंग क्या करेगी, आपके ऊपर अपोजिट फोर्स लगाएगी। जैसे ही आप फोर्स हटाओगे वैसे ही स्प्रिंग अपनी, नींद आ रही क्या, स्प्रिंग अपनी ओरिजिनल स्टेट में लौट के आ जाएगी। इस नेचर को क्या कहते हैं, इलास्टिक नेचर, ठीक है। और स्प्रिंग को खींचो तो और तेज़ी से खींचेगी पीछे की तरफ, और तेज़ी से खींचो और तेज़ी से खींचेगी जाकर के, यानी आप जैसे जैसे अप्लाइड फोर्स बढ़ाते जा रहे हो वैसे वैसे स्प्रिंग अपना जो रीस्टोरिंग फोर्स है वो बढ़ाती जा रही है। यानी यहाँ पर जो फोर्स लगा रहे हो आप वो कांस्टेंट है कि वेरिएबल है, वेरिएबल है। तो यहाँ पर WORK कैसे निकालें, क्योंकि WORK का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। उसकी एक कंडीशन है, कंडीशन ये है कि बॉडी जहाँ जितना भी डिस्प्लेसमेंट हो WORK कांस्टेंट होना चाहिए, सॉरी फोर्स कांस्टेंट होना चाहिए। भाई अगर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट फॉर्मूला आप लगा रहे हो तो जहाँ से जहाँ तक बॉडी को डिस्प्लेस किया आपने पूरी डिस्टेंस में WORK कैसा, सॉरी फोर्स कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। लेकिन स्प्रिंग के केस में फोर्स कैसा हो रहा था, तो अगर वेरिएबल फोर्स है तो WORK कैसे निकालोगे, देखो ध्यान से। अब हम करेंगे क्या, यहाँ पर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच एक ग्राफ खींचते हैं। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, ये फोर्स है, इसमें लिखा गया फोर्स और ब्रैकेट में लिखा गया एक्स। इसका पहले मतलब समझिएगा, ब्रैकेट में एक्स का मतलब क्या होता है। Force is the function of x, यानी फोर्स किस पे डिपेंड कर रहा है, डिस्टेंस पे कर रहा है, ठीक है। और ये डिस्प्लेसमेंट है और फोर्स ऐसा लग रहा है, तो हमने कहा बताओ WORK कितना होगा। तो हमने कहा देखिए, अगर हम फोर्स ये लगाते, डिस्प्लेसमेंट ये लगाते और डायग्राम ऐसे बनाते, तो ये डिस्प्लेसमेंट, ये फोर्स, इसका शेप कैसा दिख रहा है, स्क्वायर या रेक्टेंगल जो भी है। अब रेक्टेंगल इसलिए नहीं दिख रहा है, वो हो भी सकता है एक आध सेंटीमीटर का फर्क होगा तो पहचान नहीं पाओगे। तो इसका एरिया निकालने का तरीका क्या होता है भाई, एफ इंटू एक्स का मतलब इसका एरिया, इसका एरिया निकालने का तरीका क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ कर दीजिए। लेकिन अगर हम यहाँ पर बॉडी को यहाँ से लेकर के यहाँ तक डिस्प्लेस करते हैं, एक्स वन से लेकर के एक्स टू तक डिस्प्लेस करते हैं, तो क्या फोर्स कांस्टेंट है? कभी फोर्स इतना है, कभी ज़्यादा है, कभी कम है, कांस्टेंट है। तो क्या फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट लगा के आप WORK निकाल सकते हैं? नहीं निकाल सकते। तब क्या करें? सावधान, देखो ध्यान से। जब फोर्स चेंज हुआ होगा, जैसे मान लिया हमने स्प्रिंग को खींचा, किसी समय स्प्रिंग यहाँ पर थी और फाइव न्यूटन फोर्स उसमें एक्ट कर रहा था, इसके बाद चेंज होना है, तो थोड़ी बहुत डिस्टेंस तक तो फाइव रहा होगा ना, एक आध मिलीमीटर तक तो रहा होगा ना भाई। फाइव से फाइव पॉइंट वन फोर्स आने में कुछ तो टाइम लगा होगा ना। तो हम क्या करेंगे, ये डिस्टेंस लेंगे, इस डिस्टेंस का नाम देंगे हम dx और इस फोर्स का नाम क्या देंगे, F। और हम कहेंगे यहां से यहां तक आने में जो WORK किया गया वो क्या होगा, F इंटू डी एक्स। समझ में आई बात? और जब बॉडी यहां आ गई तो फोर्स की वैल्यू चेंज हो चुकी थी, फाइव से क्या हो गई थी, फाइव पॉइंट वन, तो फाइव पॉइंट वन रहा होगा थोड़ी देर तक, फिर थोड़ी देर तक डिस्प्लेस किया हमने, फिर हमने इसका मल्टीप्लाई किया, WORK निकाला, फिर चेंज हुआ, फिर निकाला। तो हम क्या करेंगे, फुटेज में WORK निकालते जाएंगे और सब WORK को उठा के ऐड कर देंगे और टोटल WORK निकल आएगा। अब यहाँ क्या करें, देखो ध्यान से, यहाँ पर कुछ फोर्स की वैल्यू रही होगी, यानी यहाँ पर कुछ फोर्स की वैल्यू रही होगी, मान लिया एफ, बाद में चेंज हुई, बढ़ रही थोड़ी सी, है ना, फिर कम हुई, वो एक अलग की बात है, बढ़ रही थोड़ी सी, लेकिन थोड़ी देर तक तो एफ रही होगी ना। वो थोड़ी दूरी क्या है, ये दूरी है। अब ये और बहुत स्मॉल है, बहुत स्मॉल है ये। यहाँ ये कितना डिस्प्लेसमेंट है, dx, तो यहां से यहां तक आने में कितना WORK हुआ, एफ इंटू डी एक्स, यानी ये WORK कितना हो गया, एफ इंटू डी एक्स, यानी work done Small work done, small work done in a small displacement dx, small displacement dx का मतलब ये हुआ, ये इतना स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है <clears throat> कि इस डिस्प्लेसमेंट के दौरान फोर्स की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। तो यानी कि ये WORK क्या हो गया, डी डब्ल्यू, और फॉर्मूला क्या हो गया, एफ इंटू डी एक्स, ठीक है। अच्छा, जब बॉडी यहाँ आई होगी तो फोर्स चेंज हो गया होगा, फिर आपने एक स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया, फिर आपने स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया, फिर आपने स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया, इस प्रकार से हमने इसको बहुत सारे पार्ट में ब्रेक कर दिया, नहीं समझे। अब जरा एक और लफड़ा है, बहुत सारे पार्ट में ब्रेक करोगे तो जरा इस डिस्प्लेसमेंट को देखो, ये वाला एरिया एक्स्ट्रा हो जाएगा ना, तो हम इतना इस्तेमाल कर देंगे, इतना इस्तेमाल कर देंगे कि ये वैल्यू जीरो लगभग हो जाए, यानी बिल्कुल नज़दीक ले आएँगे इसको, ठीक है। बुक में दिखाया गया, पहले उन्होंने दूर दूर रेक्टेंगल बनाए, फिर नज़दीक किए, फिर और नज़दीक कर दिए, इतना नज़दीक कर देंगे ये वाली दूरी कैसी हो जाए, खत्म हो जाए, मतलब एक ये देंगे और एक बिल्कुल बगल में ऐसे दे देंगे, नहीं समझे, तो बन गया रेक्टेंगल पूरा। तो टोटल WORK डन जब निकालेंगे, total work done, total work done in displacing the body, displacing the body कहां से कहां तक, from x one to x two. तो हमने क्या किया है, हमने छोटे छोटे पार्ट के WORK निकाले, ये रेक्टेंगल टाइप के थे, और इनको सबको उठा के क्या कर दिया है, ऐड कर दिया है। तो हम क्या करेंगे, इसको ऐड करने को कहा जाता है सिग्मा, लिखिएगा नहीं अभी, सिग्मा एफ डी एक्स, ठीक है। अच्छा, सिग्मा एफ डी एक्स जब लिखोगे तो यहाँ पर लिखना पड़ता ना एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, एक्स वन से लेकर के एक्स टू तक, ऐसे ही होता है सिग्मा, एडिशन को सिग्मा कहते हैं ना। मैथमेटिक्स की भाषा में इसी सिग्मा का नाम लिखा गया है इंटीग्रल, इसी सम को क्या कहा गया, इंटीग्रल। देखो इसका आकार एस के आकार का है, एस बोले तो सम, इसको इंटीग्रल कहते हैं। और कहाँ से कहाँ तक, पहली लोअर लिमिट और यहाँ पर अपर लिमिट, तो टोटल WORK डन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इंटीग्रेट करके हम टोटल WORK की वैल्यू निकाल सकते हैं। समझ में आई बात, नहीं आई? तो ये कब लगाएंगे, जब हम work done by variable force लगाएंगे, जब फोर्स एक्स का फंक्शन होगा तब लगाएंगे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जनरल अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको पढ़कर एक टॉपिक है। तो जब क्वेश्चन कोई आता है और ये फोर्स को एक्स का फंक्शन कह देते हैं, वो कहते हैं force is equal to x square plus three x plus seven newton. अब एक्स का फंक्शन है, एक्स चेंज होगा तो फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी। और बॉडी को पाँच मीटर से लेकर के सात मीटर तक डिस्प्लेस करना है, तो आप क्या करेंगे, इसी एफ को एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करो और पाँच से सात लिमिट कर दो, टोटल WORK मिल जाएगा। अब इंटीग्रल पढ़ाया जाएगा, पढ़ाया भी गया होगा इससे पहले। भाई एक्स स्क्वायर का integral x cube by three, x power n का इंटीग्रल पढ़ाया गया ना, क्या होता है, x power n plus one upon n plus one, नहीं याद है, चलिए वो बाद में बताया जाएगा। समझ में आ गई बात, कैसे इसको निकालते हैं और क्यों इंटीग्रेट किया हमने। बस सिंपली हमने फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्यों नहीं लगाया, तो ये इसका लॉजिक है, ठीक है, नोट करिए।